I hope you are doing well. So this video is a very important video कि pharmacology कैसे याद रखें in MBBS second year as well as आगे की जर्नी में भी, right. So this will be seven trick video. मैंने सात ट्रिक्स बताई हैं, हर ट्रिक का एक एग्जाम्पल है ना। Obviously this is a very famous thing कि आप बार बार किसी चीज़ को पढ़ोगे तो ही आप याद रख पाओगे, बट किस तरीके से पढ़ना है कि याद रहे और कुछ ट्रिक्स वो मैं आपको इस वीडियो में शेयर करूँगा। शॉर्ट रखेंगे, क्रिस्प रखेंगे। इंस्टाग्राम पे आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो, कोई कमेंट हो आप नीचे क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो इसके पहले हम आगे बढ़े, एक और चीज़ कि जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का क्यू बैंक है इस बार थोड़ा मॉडिफाई किया है, जो आपका फर्स्ट ईयर था वैसा तो है ही, बट अब मैंने थोड़ा सा, क्योंकि अभी आप स्टार्ट कर रहे हो, आप NEET PG नेक्स्ट का जो आपका आएगा उसका भी आप थोड़ा सोच सकते हो, तो क्या इंपॉर्टेंट दोनों में आता है, मैंने उसको मिक्स करके कुछ क्वेश्चन बैंक बनाया है, Pharmacology का बनाया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, if you want you can surely check that out. तो चलिए शुरू करते हैं ट्रिक्स। तो सात ट्रिक्स है, जैसे कि मैंने आपसे कहा, सबसे पहली ट्रिक है अगर आपको Pharmacology याद रखना है, never ever underestimate the power of classification, right. तो इसमें जैसे अनाटमी में हम एक डायग्राम की बुकलेट बनाते थे ना, सारे डायग्राम एक तरफ और उनकी लेबलिंग एक तरफ, तो उसी प्रकार से आपको कहीं ना कहीं एक क्लासिफिकेशन बुकलेट बनाना चाहिए जिसमें जो जो भी आपकी ड्रग क्लासेस है जो आप मोटे मोटे तरीके से याद रख सकते हैं, जैसे beta blocker, alpha agonist, alpha antagonist, ऐसे करके आपका ए एन एस चैप्टर, फिर आपका सी एन एस में आप एंटी एपिलेप्टिक, एंटी साइकोटिक, है ना। तो उसमें जब आप क्लासिफिकेशन के रूप में पढ़ोगे कि अच्छा बीटा ब्लॉकर है तो बीटा रिसेप्टर का काम क्या है, उसको ब्लॉक कर दिया तो फिर क्या you know effect आएगा और साइड इफेक्ट आएगा, तो उससे आपको क्या होगा, वो जो पूरी क्लास ऑफ ड्रग्स है, अब बीटा ब्लॉकर तो आपको जैसे पता चल जाएगा कि सारे जो लॉल रहते हैं आखिरी में एंड एस्मोलॉल, प्रोप्रेनोलॉल, वो सारा। तो जब आपको एक एज अ पूरा कैटेगरी याद होगा कि इस पूरी कैटेगरी में ये चीज़ फॉलो होती है, तो आपको आसान हो जाएगा कोई भी ड्रग को याद रखना कि इस कैटेगरी में ये प्रॉपर्टी तो आएगी और ये इफेक्ट ब्लॉक हो रहा है तो ये साइड इफेक्ट तो आएगा। हाँ, उसके बाद स्पेसिफिक है कि ये शॉर्टेस्ट एक्टिंग बीटा ब्लॉकर है, लॉन्गेस्ट एक्टिंग है, इसका ये हेपेटोटॉक्सिक है, ये फलाना ट्रेमर्स में दिया जाता है, तो ये आप स्पेसिफिकली याद रख सकते हैं। तो this will just make your things easier कि आप उसको एज अ पूरा ऑर्गेनाइजेशन क्लासिफिकेशन पढ़ें, ठीक है। सेकेंड है क्रिएट निमोनिक्स, ये आप ऑलरेडी आई थिंक बनाते ही आ रहे हैं फर्स्ट ईयर से। तो निमोनिक का बस एक एक एग्जांपल ये देना चाहूँगा, कैप्टोप्रिल के साइड इफेक्ट, तो उसका निमोनिक कैप्टोप्रिल ही है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, आप चाहो तो इसको कुछ भी वाहियात सा रख, मतलब वाहियात नहीं, बट आप कुछ भी रख सकते हो, पर अगर आपको वो निमोनिक याद करने के लिए निमोनिक लगे तो वो निमोनिक वेस्ट है। अब इसमें क्या है कि आपको कैप्टोप्रिल एस इनहिबिटर है कैप्टोप्रिल, और उसका साइड इफेक्ट भी कैप्टोप्रिल, तो आपको याद रहेगा ना। अब अगर मैं इसी को कुछ घुमा के कर दूं कि कार कार आ गया या कुछ भी आ गया, तो फिर आप कार से कैप्टोप्रिल कैसे याद रखोगे।
तो हमेशा निमोनिक ऐसे बनाओ जो आपका उसी के आपको डायरेक्ट यू नो कंसर्न आपको मिले। तो कैप्टोप्रिल का साइड इफेक्ट फिर आपको आसानी से याद हो जाएगा, कफ, एंजियोएडिमा, हाइपरकेलेमिया। हाइपरकेलेमिया को हम मॉडिफाई कर दिया, अब हाइपरकेलेमिया को हम लेके नहीं बैठ सकते कि अरे ये तो सी ए एच टी ओप्रिल हो रहा है ना, तो उसको थोड़ा सा ये दिमाग चलाना है अपने को कि पोटेशियम एक्सेस कर दिया, टेस्ट चेंजेस और तो ऐसे करके। तो this is just an example, but create mnemonics जिनको याद करने के लिए निमोनिक ना लगे, ठीक है। अब तीसरा है visual aids and mind maps. तो ये स्केची फार्म करके बहुत सारे आपके माइक्रो में भी स्केची माइक्रो आते हैं, आजकल और भी एड्स आने लग गए, तो ये आप खुद भी कर सकते हो। इसमें क्या होता है कि कोलिनोमाइमेटिक्स जैसे सपोज एक कैटेगरी है, तो उसकी एक पूरी एक स्टोरी रिवॉल्व कर लो कि अच्छा कोई मैराथन हो रही थी, उसमें कोई दौड़ा है, फिर उसको थोड़ी देर बाद वॉमिटिंग हो गई, तो कहीं ना कहीं ऐसे करके फिर उसने ड्रिंक पी, तो उसके थ्रू आप एज अ ड्रग की क्लास को याद रखते हो कि अच्छा ये हुआ, फिर वही शॉपिंग मार्ट गया, तो क्यू आई क्यू से हो सकता है यहाँ पे कोई ड्रग बनाया हो। तो ये आप भी अपना खुद का डेवलप कर सकते हो क्योंकि आपके पास टाइम है, आप सेकेंड ईयर स्टार्ट कर रहे हो। और अगर नहीं तो आप इस टाइप के वीडियोस जो हैं यूट्यूब, टेलीग्राम या उनके सब्सक्रिप्शन अगर आप ले सको तो आप वो सब चीज़ देख सकते हो। Then use flash cards for active recall. Now this is very important. Flash card का कंसेप्ट सेम है जैसे हम फ्लैश कार्ड्स आप कभी नीट के टाइम पे भी बनाए होंगे, तो फ्लैश कार्ड में आपको क्या करना है कि ड्रग का नाम रखा एक साइड पे और की इन्फॉर्मेशन, जैसे कि यहाँ तो साइड इफेक्ट हो गया है ना, साइड इफेक्ट जैसे काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, आपने लिख दिया एक इधर एमेंटिडीन, इधर आपने लिख दिया उसका साइड इफेक्ट क्या है, ठीक है। तो उस टाइप से आपको ये चीज़ें करना है, उसको आप टेस्ट करते रहो रेगुलरली। इसके लिए आप एंकी फ्लैश कार्ड जो ऑनलाइन होता है वो भी कर सकते हो या अपना नॉर्मल पे, पे, पेन पेपर पे भी आप लिख सकते हो। तो अगर आपने लिख दिया वॉरफेरिन, अभी इनिशियल स्टेज पे आपको शायद ये भी याद नहीं होगा कि वॉरफेरिन विटामिन के एंटागोनिस्ट है, तो आप इसको भी दूसरी साइड पे लिख सकते हो। फिर धीरे धीरे आपको लगेगा अरे ये तो बहुत ही बेसिक चीज़ है, तो मैं वॉरफेरिन का ना पी टी I N R लिखता हूँ कि वो कितना टारगेट होना चाहिए, तो आप उसी फ्लैश कार्ड को मॉडिफाई करके वॉरफेरिन लिखा रहने दो, अब उसका पी टी I N R बताओ, फिर वो आ गया, फिर उसका एंटीडोट बताओ, ऐसे करके आप उसको एक्सपेंड कर सकते हो कि आपकी पूरी ड्रग की क्लास वो कवर हो जाएगी। देन फिफ्थ है लिंक करो to clinical scenario. I think इससे बेस्ट तो कोई सिनेरियो हो नहीं सकता। तो इसका अब आपको भी पता है कि हर चीज़ क्लिनिकली आप सेकेंड ईयर में शुरू करते हो तो क्लिनिकल कोरिलेशन आने लगते हैं। तो इसलिए मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ डायबिटीज़। तो डायबिटीज़ आप पढ़ोगे मेटफॉर्मिन, मेटफॉर्मिन एक बाइगुआनाइड ड्रग है, ठीक है। तो अब वो पूरी क्लास हो गई, उसका मेटफॉर्मिन है, तो आपको याद रखना है। तो हमेशा आपने सुना होगा डायबिटिक्स में मेटफॉर्मिन बहुत कॉमनली, आप थोड़ा बहुत भी अगर क्लिनिकल कोई पर्चे देखे होंगे आपने सेकेंड ईयर के आपके कॉलेज पोस्टिंग में, तो it is a first line treatment. दो रीज़न होते हैं, एक इंसुलिन सेंसिटिविटी बढ़ाता है और हेपेटिक ग्लूकोज प्रोडक्शन को कम करता है, लिवर में जो ग्लूकोज बनता है उसको कम करता है। तो इससे आपको ये दोनों मैकेनिज्म याद हो गए, क्योंकि ये दोनों मैकेनिज्म मेन मैकेनिज्म है और इसको फर्स्ट लाइन भी अपन देते हैं, तो आप उससे चीज़ों को देख सकते हो। और जो रेयरली प्रेस्क्राइब ड्रग्स है उसका मैकेनिज्म भी रेयर होगा, जो शायद इतना कॉमन नहीं हो। Okay, so this is again a trick. And then again as I said, regularly review and practice, consistency is key.
आपको बार बार वही सवाल करना है, बार बार वही क्वेश्चन बैंक करना है, बार बार वही नोट्स पलटाने हैं। जितना आप पढ़ोगे उतना आपको याद रहेगा। एंड दूसरा है एसोसिएट करो साइड इफेक्ट विद मैकेनिज्म। मैंने आपसे कहा कि कोई ड्रग है जो ब्लॉक कर रहा है डोपामिन रिसेप्टर को, तो उसका इफेक्ट जो भी एंटीसाइकोटिक का इफेक्ट है वो आप पढ़ोगे आगे तो डोपामिन रिसेप्टर ब्लॉक होता है, एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन काम करती है, बट कहीं ना कहीं डोपामिन ब्लॉक हो गया ना तो वो जो नॉर्मल काम कर रहा था वो भी बंद हो गया, तो एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट भी आने लगेंगे, जैसे कि टार्डिव डिस्काइनेशिया, ये आप चार पाँच पढ़ोगे तो वो सब चीज़ आएगी। तो कहीं ना कहीं वही बात हो गई कि आप अगर एक काम अच्छा करने जा रहे हो तो आप हो सकता है दूसरा काम बिगाड़ दो, तो आपको वो काम से याद रखना है कि एक काम अच्छा हो रहा है, ये रिसेप्टर ब्लॉक हो रहा है, पर अब जो उस रिसेप्टर का नॉर्मल काम था वो चले गया तो दूसरे साइड इफेक्ट आ गए। तो these are the seven tricks: drug class, mnemonic, visual aids, flash cards, clinical scenario, regularly review और साइड इफेक्ट्स। ठीक है, obviously this is not some magic video कि आप छड़ी घुमाओगे और आपको फार्मा याद हो जाएगी, मुझे भी नहीं याद हुई है। ठीक है, बट आपको कहीं ना कहीं ये ट्रिक्स से आपको धीरे धीरे चीज़ें आसान बनानी है और आपको प्रैक्टिस करते रहना है। So if you again want to check out the important topics question bank, you can surely check the link in description. और भी सब्जेक्ट्स का आएगा तब आपको वो पता चल जाएगा। Thank you so much guys, stay safe, stay healthy and keep learning.